Hello children, welcome to littlekidzstudy, and today we are going to study our lesson number 2, vowels and consonants, from our superb English grammar book class 1. So let's start this chapter. अब हम vowels and consonants को रिवाइज करेंगे। एक तरह से ये हमारा रिवीजन है क्योंकि हमने अपने लेसन नंबर 1 में
सो किड्स, हमने अपने लेसन नंबर 1 अल्फ़ाबेट सॉन्ग में वॉवल्स एंड कॉन्सोनेंट्स को पढ़ लिया था जो ग्रामरली में कंसिस्ट करता था। आप उस वीडियो को भी देख लें।
सो किड्स, जैसा हमें पता है कि हमारी अल्फ़ाबेट्स में, हमारी इंग्लिश अल्फ़ाबेट में टोटल 26 लेटर्स होते हैं, जिनमें से हमारे 5 वॉवल्स होते हैं और 21 कॉन्सोनेंट्स होते हैं। वॉवल्स यानी A, E, I, O and U. Consonants में हमारे कौन से कौन से आते हैं? B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y and Z. यानी कि हमारे वॉवल्स होते हैं 5 एंड कॉन्सोनेंट्स होते हैं 21। यानी टोटल हमारे लेटर्स जो होते हैं इंग्लिश अल्फ़ाबेट में वो होते हैं 26 लेटर्स। एंड जो हमारे वॉवल्स होते हैं इन अल्फ़ाबेट्स में कुछ हमारे वॉवल्स होते हैं और कुछ हमारे कॉन्सोनेंट्स होते हैं। तो हमारे जो 26 लेटर्स होते हैं उनमें से 5 लेटर्स हमारे वॉवल्स होते हैं और हमारे अल्फ़ाबेट्स में से 21 कॉन्सोनेंट्स होते हैं। चलिए अब हम उनकी एक्सरसाइजेस को सॉल्व करते हैं। Question 1, circle the vowels only. यहाँ पर हमें ग्रुप ऑफ लेटर्स दिया है, हमें अलग-अलग लेटर्स दिए गए हैं, उनमें से हमें वॉवल्स को फाइंड आउट करना है। तो जैसा हमने देखा कि हमारे 5 वॉवल्स होते हैं, उनमें से अगर हमारा इन इनमें हमें एक भी दिखे तो यानी वो हमारे वॉवल्स होते हैं। तो हमें इनमें सिर्फ वॉवल्स को सर्कल करना है।
बी एक वॉवल नहीं होता, सी भी एक वॉवल नहीं होता है, ई एक वॉवल होता है तो हम इसको सर्कल करेंगे। एफ हमारा वॉवल नहीं होता तो हम इसको सर्कल नहीं करेंगे। तो यहाँ पर हमारे बी सी एफ कॉन्सोनेंट्स है और हमें क्वेश्चन में बोला है कि हमें सिर्फ वॉवल्स को सर्कल करना है, तो ई हमारा वॉवल है तो हमने ई को सर्कल किया है। Then second, यहाँ पर हमें एस टी डब्ल्यू और ए दिया है, जिनमें से हमारे एस टी डब्ल्यू कॉन्सोनेंट्स हैं और ए हमारा वॉवल है, इसलिए हम ए को सर्कल करेंगे। नंबर थ्री, जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें ओ दिया है और हमारा ओ एक वॉवल है तो हम यहाँ पर इसको सर्कल करेंगे। Then जो हमारे आर वाई एंड एक्स है, ये थ्री लेटर्स हैं वो कॉन्सोनेंट्स हैं। Then number four, यहाँ पर जो हमें एम एन पी दिए गए हैं वो हमारे कॉन्सोनेंट्स हैं और ये जो आई दिया गया है वो एक वॉवल है, इसीलिए हमने इसको सर्कल किया हुआ है। Then five, जैसा हमें यहाँ पर फोर लेटर्स दिए हैं एफ यू वी जेड, तो इनमें से जो एफ वी जेड है वो कॉन्सोनेंट्स है और you vowel है, इसलिए हमने यहाँ पर भी यू को सर्कल किया है। Then number six, यहाँ पर हमें फिर से फोर लेटर्स दिए गए हैं क्यू वी जी ई, जिनमें से हमारे जो फर्स्ट थ्री यानी क्यू वी जी वो हमारे कॉन्सोनेंट्स है और ई हमारा वॉवल है, तो हमने यहाँ पर ई को भी सर्कल किया है। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पे। तो चलिए अब हम अपने क्वेश्चन नंबर सेकंड पर चलते हैं। सर्कल द कॉन्सोनेंट्स ओनली, इनमें से हमें सिर्फ कॉन्सोनेंट्स को सर्कल करना है, हमें इनमें वॉवल्स को सर्कल नहीं करना है। जैसे हमारा नंबर वन ये है, question number one, A E I D, यहाँ पर हमें फोर लेटर्स दिए गए हैं जिनमें से हमारे ए ई आई वॉवल्स हैं तो हम इनको सर्कल नहीं करेंगे। उस क्वेश्चन में हमने कॉन्सोनेंट्स को सर्कल नहीं किया था और वॉवल्स को सर्कल किया था, पर इस क्वेश्चन में हम वॉवल को सर्कल ना कर कर कॉन्सोनेंट्स को सर्कल करेंगे, क्योंकि हमारे क्वेश्चन में दिया है सर्कल द कॉन्सोनेंट्स ओनली, हमें सिर्फ कॉन्सोनेंट्स को ही सर्कल करना है। चलती है अब हमारे सेकंड नंबर सेकंड क्वेश्चन पर। यहाँ पर हमें फोर लेटर्स दिए हैं सी आई ओ यू, जिनमें से आई ओ यू हमारे वॉवल्स हैं और सी हमारा कॉन्सोनेंट है, इसीलिए हमने इसको सर्कल किया है। नंबर थ्री, यहाँ पर हमें फिर से फोर लेटर्स दिए हैं ए ई जी ओ, इनमें से हमारे ए ई ओ वॉवल्स है और जे कॉन्सोनेंट है, इसलिए हमने यहाँ पर जे को सर्कल किया है। नंबर फोर, यहाँ पर हमें फिर से फोर लेटर्स दिए हैं, एक्स ओ यू ए। तो इनमें से हमारे ओ यू ए वॉवल्स हैं और एक्स हमारा कॉन्सोनेंट है, इसीलिए हमने यहाँ पर एक्स को सर्कल किया है। Then number five, हमें यहाँ पर फिर से फोर लेटर्स दिए गए हैं, जैसे यू वी ए ई। इनमें से जो हमारा यू ए ई है वो वॉवल है और जो वी है वो कॉन्सोनेंट है, तो हमने यहाँ पर वी को सर्कल किया है। Then number six, E I A P. इनमें से हमारा ई आई ए तो वॉवल है, पर जो पी है वो कॉन्सोनेंट है, इसलिए हमने पी को सर्कल किया है। किड्स, ये है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। सो हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, fill in the blanks with correct vowels and learn the spellings for spell well activity. तो यहाँ पर हमें कुछ ब्लैंक्स गिवन है जिनमें कुछ भी नहीं लिखा है, बट हमें उनको फिल करना है, वो भी करेक्ट वॉवल्स के साथ, और उनकी उन वर्ड्स की स्पेलिंग्स को याद करना है। किसके लिए? स्पेल वेल एक्टिविटी। यहाँ पर हमारी एक स्पेल वेल एक्टिविटी आएगी, तो उसके लिए हमें इन सारी स्पेलिंग्स को याद करना है, जिन भी वर्ड्स की स्पेलिंग्स हैं उनको याद करना है। जैसे फर्स्ट है पैरेट की, जो पिक्चर दिया है वो है एक पैरेट का, और यहाँ पर ये वाला और ये वाला ब्लैंक खाली है जो कि आफ्टर पी है और आफ्टर आर है, वो ब्लैंक्स हमारे खाली हैं, तो हमें इनको फिल करना है। P A R R O T parrot, P A double R O T parrot. And second picture में हमें दिया है बटर, ये एक बटर की पिक्चर है, B U T T E R butter, यानी B U double T E R butter. यानी हमें यहाँ पर कंप्यूटर की पिक्चर दी है, C O M P U T E R computer. यानी यहाँ पर हमें एक हॉर्स की पिक्चर दी है, H O R S E horse. Then यहाँ पर हमें एक लैपटॉप की पिक्चर दी है, L A P T O P laptop. यहाँ पर हमें एक क्वीन की पिक्चर दी है, Q U E E N queen, Q U double E N queen.
तो किड्स, ये इस वीडियो का पार्ट 1 था और पार्ट 2 जल्द ही आएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और आपके कुछ कमेंट सजेशंस है तो Comment Box में कमेंट करें। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी तो इसको शेयर करें और साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन बेल को दबाएं कि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching all of you.